नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति कनौजिया। आइए नजर डालते हैं फटाफट खबरों की ओर। सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई से शुक्रवार को इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने सोरेन से पूछा कि आप हाई कोर्ट क्यों नहीं जाते। सोरेन की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा कि यह मामला एक मुख्यमंत्री से संबंधित है जिसे गिरफ्तार किया गया। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अदालतें सभी के लिए खुली हैं और उच्च न्यायालय संवैधानिक अदालतें हैं, आपको हाई कोर्ट जाना चाहिए। क्या ऋतिक रोशन की सोलो हीरो के तौर पर साख बॉक्स ऑफिस पर लगातार घट रही है और क्या ऋतिक की पिछली ब्लॉकबस्टर फिल्म वॉर की कामयाबी फिल्म में टाइगर श्रॉफ की मौजूदगी की वजह से ही मुमकिन हो सकी? ये दो सवाल हिंदी फिल्म जगत की कारोबारी चर्चाओं में बीते दिन सबसे अहम रहे। वैसे तो एक फरवरी को सबकी निगाहें केंद्र सरकार के अंतरिम बजट पर ही लगी हुई थी, लेकिन अपनी रिलीज के आठवें दिन फिल्म फाइटर कितना कारोबार करेगी और कितना करेगी, उससे फिल्म की घरेलू बॉक्स ऑफिस पर कमाई का आंकड़ा एक सौ पचास करोड़ रुपए के पार जाएगा या नहीं, इस पर भी पूरे दिन लोगों का ध्यान लगा रहा। झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक दल के नेता चंपई सोरेन शुक्रवार को झारखंड के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। कांग्रेस पार्टी के आलमगीर आलम और राजद के सत्यानंद भोक्ता भी राज्य कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ लेंगे। अधिकारियों ने बताया कि शपथ ग्रहण समारोह आज दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से राजभवन के दरबार हॉल में होगा। चंपई सोरेन को राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने गुरुवार को मुख्यमंत्री मनोनीत किया था। इससे पहले चंपई सोरेन ने शिबू सोरेन से मुलाकात की। इसके बाद चंपई ने कहा कि गुरुजी हमारे आदर्श हैं। शपथ लेने से पहले हम गुरुजी और माताजी से आशीर्वाद लेने आए थे। मालदीव से भारतीय सैनिकों की वापसी को लेकर भारत और मालदीव के बीच दूसरे कोर ग्रुप की बैठक आज दिल्ली में होगी। कोर ग्रुप की पहली बैठक मालदीव की राजधानी माले में चौदह जनवरी को हुई थी। माले में हुई बैठक में भारत और मालदीव के बीच भारतीय सैनिकों की वापसी की प्रक्रिया में तेजी लाने पर सहमति बनी थी। मालदीव के विदेश मामलों के मंत्रालय में हुई पहली कोर ग्रुप की बैठक में दोनों देशों के द्विपक्षीय सहयोग की भी समीक्षा की गई। कोर ग्रुप की पहली बैठक में आपसी हित के मुद्दों, विकास संबंधी सहयोग पर विस्तार से बातचीत हुई। दिल्ली एन सी आर में रुक रुक कर बारिश हो रही है। कल दोपहर से शुरू हुआ बारिश का सिलसिला कुछ देर थमता है और फिर कहीं बूंदाबांदी तो कहीं झमाझम शुरू हो जाती है। मौसम विभाग ने कल ही आज की बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी किया था। बारिश के बीच बिजली चमक रही और बादलों की गड़गड़ाहट भी सुनाई दे रही। मौसम ने ठिठुरन पैदा कर दी है। बारिश के बाद कोहरा गायब हो गया है। ज्ञानवापी परिसर में व्यास जी के तहखाने में दर्शन पूजन आरंभ होने के बाद संत समाज के साथ ही काशी विद्वत परिषद के पदाधिकारियों ने भी पूजन किया। काशी विद्वत परिषद ने व्यास जी के तहखाने का नया नाम ज्ञान तालगृह दिया है। कहा कि तहखाना नहीं, अब ज्ञान तालगृह के नाम से ही इसे जाना जाएगा। इस पर अखिल भारतीय संत समिति ने भी मोहर लगा दी है। वहीं पांच पहर की आरती का समय भी तय कर दिया गया। पहली आरती सुबह साढ़े तीन बजे होगी। प्रतिदिन की शुरुआत मंगला आरती से होगी। मंगला आरती सुबह साढ़े तीन बजे, भोग आरती दोपहर बारह बजे, अपराह्न शाम चार बजे, सायकाल शाम सात बजे और शयन आरती रात्रि साढ़े दस बजे होगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज भी ई डी के सामने पेश नहीं होंगे। ई डी के समन को गैरकानूनी बताते हुए आम आदमी पार्टी ने कहा कि यह सी एम केजरीवाल को गिरफ्तार करने की कोशिश है, हम वैध समन का पालन करेंगे। पी एम मोदी पर निशाना साधते हुए आम आदमी पार्टी ने कहा कि उनका मकसद केजरीवाल को गिरफ्तार कर दिल्ली की सरकार को गिराना है, हम ये कतई नहीं होने देंगे। प्रवर्तन निदेशालय ने दिल्ली आबकारी नीति मामले में चल रही जांच में पूछताछ के लिए आज अरविंद केजरीवाल को बुलाया था। ई डी ने बीते बुधवार को पांचवा समन भेजकर केजरीवाल को पूछताछ में शामिल होने को कहा था। इससे पहले भी बीते चार महीने में मुख्यमंत्री चार बार समन जारी होने के बावजूद ई डी के सामने पेश नहीं हुए। केंद्र सरकार का अंतरिम बजट यू पी के विकास की रफ्तार में ईंधन का काम करेगा। केंद्रीय बजट में अपनी मजबूत हिस्सेदारी की वजह से यू पी को करीब तीन दशमलव इकसठ लाख करोड़ रुपए मिलने का अनुमान है। इसमें केंद्रीय करों में हिस्सेदारी, केंद्र प्रायोजित योजनाओं में हिस्सेदारी, वित्त आयोग और special assistance for states scheme के तहत मिलने वाली राशि शामिल है। आगामी वित्त वर्ष में केंद्रीय करों में यू पी की हिस्सेदारी करीब सत्रह दशमलव चार फीसदी होगी। केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए पिछले वर्ष यू पी को चौरासी हजार एक सौ निन्यानवे करोड़ रुपए देने का ऐलान किया गया था। इस वर्ष इससे करीब पिचासी सौ करोड़ रुपए और ज्यादा मिलने का अनुमान है। ज्ञानवापी परिसर के व्यास जी के तहखाने में पूजा का अधिकार हिंदू पक्ष को मिलने के बाद पहले जुमे की नमाज को लेकर शुक्रवार को सुबह से पुलिस अलर्ट मोड पे है। पुलिस अधिकारियों के निर्देशन पर सभी पुलिसकर्मी सतर्क हैं। अधिकारी भी सुबह से गश्त कर रहे। बांस फाटक इलाके में मंडू आरडी थाना प्रभारी भरत उपाध्याय ने गश्त किया। व्यास जी के तहखाने में दर्शन पूजन आरंभ होने के बाद संत समाज के साथ ही काशी विद्वत परिषद के पदाधिकारियों ने भी पूजन किया। काशी विद्वत परिषद ने व्यास जी के तहखाने को नया नाम ज्ञान तालगृह दिया। प्रदेश में समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए गठित विशेषज्ञ समिति ने अपनी मसौदा रिपोर्ट सी एम पुष्कर सिंह धामी को सौंपी। कल कैबिनेट बैठक में you see C draft report को मंजूरी मिलने के बाद इसे छह फरवरी को विधानसभा में पेश किए जाने की उम्मीद है। ड्राफ्ट रिपोर्ट सौंपने के लिए विशेषज्ञ समिति की अध्यक्ष जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई और उनकी टीम मुख्यमंत्री आवास स्थित मुख्य सेवक सदन पहुंची, जहां उन्होंने सी एम धामी को रिपोर्ट सौंपी। इस दौरान मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा, लंबे समय से हमें इस ड्राफ्ट का इंतजार था, आज हमें ड्राफ्ट मिल गया है।
इन खबरों में बस इतना ही। बने रहें हमारे साथ।